हेलो प्रियजनों साथियों, आप सभी को नमस्कार। मेरा प्यार भरा राम राम यानी कि सुनीता का। तो आप सभी कैसे हो? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ना हो रही है सुबह का समय और आज हमारी ब्लॉग स्टार्ट हुई है सुबह से। आंगन की जो है मैं झाड़ू लगा रही हूँ फ्रेंड्स, तो ये देख सकते हैं और यहीं से शुरू हो रही है हमारी ब्लॉग। तो अगले ब्लॉग में आप लोगों ने देखा था जो भी हमारे साथ हुआ था वो मैं सारी चीज़ें आप लोगों तक शेयर की थी। तो यहाँ पर देखिए हमारी जो है बड़ी लड़की ना वो मतलब कहने लगी फ्रेंड्स कि मैं बर्तन धो धोऊंगी ऐसे करके, तो वो मा, मांजने लगी थी वहाँ बैठ करके देख रहे होंगे कैमरे पे साफ साफ दिखाई दे रहा होगा। और मैं जो है ना यहाँ झाड़ू लगाने में लगी हुई थी। तो वो मतलब ना सुबह का समय था और ये क्या बोलते हैं बड़ी लड़की जो है ना वो नहीं मांज सकती थी, क्योंकि मांज तो लेती है लेकिन पूरा जो है ना राख से मांजते हैं तो पूरा सुखा देती है, तो ऐसे में उसका धोया हुआ पूरा सफ़ेद सफ़ेद हो जाता है। तो बस वो अपने शौक के लिए मांजती है, उसके बाद छोड़ देती है। तो अभी मांज रही हो लेकिन सारा चीज़ को मैं ही धोऊंगी जा करके, फिर से दोबारा उसको रगड़ना मेरे को पड़ेगा। कहती है कि आपका हाथ में सुई लगा है तो रहने दो, और छोटी बोलती है कि दीदी करेगी ऐसे बोलती है। और पानी भी नहीं था तो उसके पापा जी जो है ना सुबह में पानी ला करके यहाँ पर रख दिए। अभी सुबह तो उठते के साथ लाए नहीं क्योंकि सब लोग बाहर चले जाते हैं सुबह उठने के बाद, तो कुछ देर के बाद आए, उसके बाद में ला दिए हैं यहाँ। तो हमारा झाड़ू जो है वो कंप्लीट हो चुका है और सॉरी हुआ नहीं है, मतलब होने वाला है। उसके बाद में अभी जो है मैं बर्तन को साफ़ करूँगी। मांजी हुई है, थोड़ा बहुत जानती है मांजने के लिए, ज़्यादा तो नहीं जानती है। उसके बाद में ना वहाँ से हम लोगों मेरा आग जो है वो जल चुका था। मैं सुबह में आग भी जला चुकी थी, वो नहीं दिखाई आप लोगों को। हर रोज़ एक ही चीज़ को दिखाना हमें भी अच्छा नहीं लगता है थोड़ा सा, इसीलिए नहीं दिखाई मैं आज। तो यहाँ बस आ गए थे हम लोग ना सब्जी खोदने के लिए। हमारे घर पे कुछ भी सब्जी नहीं था तो समझ नहीं आ रहा था कि क्या सब्जी आज बनाएंगे। तो छोटी के पापा जी यहाँ पर खोदने लगे थे। इसको ना हम लोग बरसात आया उसी टाइम पे लगाए हुए थे, लेकिन आधा को खोदे हुए थे और आधा जो है वो बाकी रह गया था। तो अभी पानी आया उसमें तो कोई कोई सा मतलब और जरिया निकल गया है और इस बार ज़्यादा नहीं हुआ था, थोड़ा ही था, इसलिए हम लोग सोचे कि रहने देते हैं। लेकिन सब्जी जो है घर पे एक ही सब्जी रोज़ दिन भी खाने का मन नहीं करता, आलू सब्जी। तो आज हम लोग सोचे इसी को बनाएंगे, तो वही खोदने के लिए आ गए हैं यहाँ पर। और इस टाइम पे हमारा जो है ना खाना पकाने के लिए, चावल डालने के लिए पानी में चढ़ा चुकी थी। उसके बाद में हम लोग आए हुए थे यहाँ बाड़ी में खोदने के लिए। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर उसके पापा जी जो है खोद रहे हैं फ्रेंड्स। तो आज हमारे घर पे इसी की सब्जी बनेगी ले जा कर के। तो ज़्यादा नहीं है, यहाँ से उतने ज़्यादा कोड़ दिए फिर भी से उतना ज़्यादा नहीं मिल रहा है। बीते वर्ष लगाए थे तो बहुत ही अच्छे से हुआ था, एक एक ठू में तो इतना सारा निकलता था, लेकिन इस बार जो है ना दो एक ऐसे मिल रहा है, नहीं है ज़्यादा। और और भी है उधर, लेकिन सारा को नहीं खोदेंगे हम लोग, बस थोड़ा सा अभी के लिए बस खोद रहे हैं, बाकी रहेगा ऐसे ही, क्योंकि और भी अभी बारिश हुए ना तो पूरा पत्ता पत्ता निकल गया है, तो वो रहेगा अगले वर्ष एक ही बार सब खोदेंगे। तो देखिए इस तरीके से खोदे हुए हैं इतना सारा, तो ज़्यादा नहीं है, थोड़ा ही है, लेकिन उसके डंठे वगैरह हैं बहुत ज़्यादा, तो देख सकते हैं ज़्यादा नहीं है। तो ये है फ्रेंड्स कोचाई, जिसको बोलते हैं अरबी। बहुत से फ्रेंड्स अरबी के नाम से जानते हैं, बहुत लोग कोचाई, बहुत लोग कोचू बोलते हैं, क्या क्या बोलते हैं नहीं पता हमें। तो इसको आज इसी की सब्जी बनाएंगे। उसके बाद में हम इसको ले आए थे फ्रेंड्स यहाँ पर किचन के पास बाहर पे ही। तो हमारा हाथ जो है वो दर्द करने लगा था, तो उसके पापा जी इसको निकाल देंगे बोले, तो इसको निकालने में लगे हुए थे। और इधर वही जो है ना वो क्या बोलते हैं सब्जी को छुड़ा रहे थे, क्योंकि हाथ में मेरा ये लगा था तो हाथ में उसको पकड़ने के लिए ही नहीं बन रहा था, इसीलिए इसको निकाल दे रहे हैं। बर्तन मांजने के लिए भी नहीं बनता है, फिर से जाएंगे तो फिर से लगा देंगे नर्स लोग लगाने के लिए तो, लेकिन अभी फ़िलहाल जो है ना सारा काम करना पड़ता है तो थोड़ी सी दिक्कत होती है, इसीलिए इसको निकलवा दिए हैं। ये रहता था तो करने के लिए नहीं बनता था काम, और ये नहीं रहेगा तो सारा चीज़ मैं कर लूँगी। उसके बाद में ना यहाँ पर हमारा कोचाई भी कट चुका था और इसमें तेल भी डाल दिए थे, और लहसुन का इसमें हम लोग तड़का लगा रहे हैं तो वही डाल दिए हैं लहसुन, प्याज नहीं थे, ख़त्म हो गए थे घर पे, तो आज हम लोग लहसुन ही डाले हुए थे। उसके बाद में देखिए जो काटे हुए थे ना हम लोग कोचाई को छील करके काटे हुए हैं, तो उसी को यहाँ पर डाल दिए हैं। और आज इसी की सब्जी हमारे घर पे बनेगी, तो आप लोगों को इसकी सारी रेसिपी भी मैं आप लोगों के साथ जो है शेयर नहीं कर रही हूँ, बस थोड़ी सी दिखा दे रही हूँ कि हमारे यहाँ आज खाने में यह चीज़ बना हुआ है। और साथ में चावल, तो इसमें ना हम लोग छोटा वाला वो क्या बोलते हैं टमाटर डाल दे रहे हैं, जिसको गांव वाले बोलत बोलते हैं बिलती, तो वही डाल दिए हैं। बड़ा वाला टमाटर नहीं थे, बाज़ार से लाए थे, लेकिन अभी गर्मी का मौसम आया है ना तो बहुत जल्दी जल्दी ख़राब होता है टमाटर, तो ऐसे में बड़ा वाला टमाटर जो है ना ख़त्म हो गए थे। तो ये बारी में है हम लोगों का, तो उसी को तोड़ करके डाले हुए हैं। और ये ना बहुत ज़्यादा खट्टा लगता है, तो थोड़ा सा में भीन जाता है ये, मतलब हो जाता है। उसके बाद में हमारा सब्जी तो पक ही रहा था, और हम लोग आ गए थे यहाँ पर धान जो उसना किए हुए थे, वही धान को सुखाने के लिए। तो उसके पापा जी जो है ना यहाँ पर सुखाने लगे थे, जो कि अगले ब्लॉग में आप सबको दिखाई भी थी मैं यहाँ पर का। तो वही वाला है, ये देख सकते हैं। तो इसको सुखा रहे हम लोग, शाम को ही मतलब किए हुए थे और रात भर रखे हुए थे। तो दो डिक्ची में किए थे तो इसको हम लोग बनाएँगे उसना चावल, इसीलिए उबाल करके इसको हम लोग सुखा रहे हैं। तो कौन कौन जानते हैं उसना चावल, आप लोग ज़रूर बताइएगा और किसको किसको पसंद है उसना भात वो भी बताइएगा। हमें तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन उसना चावल का क्या बोलते हैं, वो माड़ खाना अच्छा लगता है, सूखा खाना नहीं, माड़ खाना। तो देखिए इस तरीके से हम लोग इसको उबाल करके रखे हुए हैं। जब ये सूख जाएगा अच्छे से तो फिर इसको कुटवाएंगे, उसके बाद में खाएंगे। तो अभी तो दो तीन दिन लगेगा इसको सुखाने में, क्योंकि थोड़ी सी बादल आता है फिर धूप करता है, बादल आता है फिर धूप करता है, तो थोड़ा सा लेट लग जाएगा सूखने में, क्योंकि ये भी पूरी तरह से कच्चा हो गया रह-, रहता है। उसके बाद में ना मैं यहाँ पर घर पे आ गई हूँ। जो दिख रहा है ना पूरा छीटा छीटा, वहाँ का जो है ना इस तरीके से सफ़ेद करूँगी मैं। घर को लिपाई करना है, जब से दीवार को हम लोग ड्रेसिंग बनाए हैं ना तब से लिपाई नहीं की हूँ मैं घर का, तो इसीलिए किनारे किनारे का मैं जो है सफ़ेद mitti से कर दे रही हूँ। और जब सूखेगा ये वाला तो लिपाई करूँगी मैं पूरे घर का, क्योंकि हमें भी अच्छी नहीं लग रही है। पूरा कलर का जो है ना छीटा छीटा हो गया है सारे तरफ, क्योंकि पूरे घर में हम लोग बनाए हुए थे तो पूरे घर में ही है। तो उसी को किनारे किनारे सफ़ेद mitti से धरिया दे रही हूँ मैं। और सफ़ेद mitti किनारे में रहता है तो बहुत ही अच्छा और प्यारा लगता है लिपाई किया हुआ, इसीलिए इस तरीके से कर दे रही हूँ। और फ्रेंड्स आप सभी को मैं ना होम टूर मेरा दिखाने वाली हूँ। छोटा सा घर है लेकिन उसी का होम टूर, क्योंकि बहुत से फ्रेंड्स मुझे पहले बोलते थे कि दिखाइए दिखाइए, बट मैं दिखाती नहीं थी। बट अभी जो है ना दो तीन दिन के अंदर में आप लोगों को दिखाने वाली हूँ कि हमारा घर कैसा है और कितना बड़ा है, कहाँ क्या रखे हुए हैं, वो सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो बने रहिएगा आप लोग हमारे ब्लॉग्स पे और देखते रहिएगा कि आज मैं क्या-क्या करती हूँ फ्रेंड्स। तो ना पूरे घर की जो है ना दीवार के किनारे किनारे का इसी तरीके से मैं कर दूँगी पूरे घर का, क्योंकि पूरे घर पे हम लोग बना दिए हैं फ्रेंड्स, बाहर वाले घर पे हॉल वाला में, अंदर का सिर्फ बाकी रह गया था, नहीं तो इधर का पूरा बना दिए। बट आधा जो है ना आप लोगों से सिर्फ मैं तीन ही ड्रेसिंग शेयर की थी, बाकी नहीं की थी मैं, पूरा का पूरा मतलब है और बस उतना ही को की थी। और आधे फ्रेंड्स को पसंद नहीं तो मैंने नहीं किया उसको शेयर।
और लाइट ना आज जो है लाइट हमारे घर पे अच्छे से नहीं है, बहुत ही कम जल रहा है, इसलिए ना मोबाइल का जो है टॉर्च हम लोग जला लिए हैं और उसी से मतलब पुताई कर रहे हैं, नहीं तो लाइट बिल्कुल भी नहीं है। इतना कम जल रहा है ना कि क्या बोलते हैं, कुआँ से पानी तक नहीं निकल रहा है। और आज हम लोग पीने के लिए पानी भी नहीं लेके आए हैं। और इस टाइम पे हमारा टाइम हो चुका था, दोपहर का एक बज चुका था और इतने टाइम तक पीने के लिए पानी तक नहीं लाया था। हम लोग बासी पानी से ही खाना पकाए और उसी से सब खाना वगैरह खाए। तो बाद में जब लाइट आएगा तो फिर पानी भराएगा, क्योंकि पानी बहुत नीचे हो गया है कुआँ में, अभी खींचने नहीं सकाता है। तो लाइट के इंतज़ार कर रहे हैं, जब आएगा तब पानी भी भराएगा हमारे घर पे। अभी दो दिन हो गया है लगातार लाइट अच्छे से नहीं रहता है हमारे गांव में। तो देखिए सारा को मैं ना किनारे किनारे का कर दी हूँ इसी तरीके से, और सूख भी रहा है बट सूख पूरा सूखा नहीं है। जब सूख जाएगा तो एकदम सफ़ेद दिखाई देने लगेगा। जब सूखेगा उसके बाद में इसको पुताई करूँगी मैं अंदर का घर का। तो उसके बाद यहाँ पर मैं आ गई हूँ बाहर में फ्रेंड्स, और यहाँ पर मैं बनाई हुई हूँ mitti और gobar का घोल, जो कि मैं अभी करने वाली हूँ अपने बरंदे की पुताई। तो आप लोगों को कल और परसों की ब्लॉग में दिखाई थी बरंदे का ही पुताई, लेकिन एक साइड का था जो कि उसमें बहुत ज़्यादा उचड़ गए थे और उसको मैं छाप करके न्यू बनाई हूँ। तो वो मतलब उसको कल mitti से पुताई की थी और वो ऐसा ही है, उसको भी gobar से पुताई करना है, लेकिन gobar फ़िलहाल मिला नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा सा जो gobar था उसी से पुताई कर दे रही हूँ एक साइड का बरंदा को। तो ये देख सकते हैं मैं जो है ना पुताई करना भी स्टार्ट कर चुकी हूँ। तो पहले इसमें ना मैं gobar से ड्रेसिंग बना दी थी, जो कि गोबरे gobar से था और बहुत ही गड्ढा घोल बनाई थी। उसके बाद में लिपाई की थी, ड्रेसिंग बनाई थी। तो बहुत ज़्यादा आप लोगों ने प्यार और सपोर्ट दिया था, हमें बहुत अच्छा लगा। लेकिन मुझे नहीं पता था कि गोबरे gobar का घोल बना करके, गड्ढा घोल बना करके मतलब पोताई कर दूंगी तो मेरा बरंदा जो है वो बर्बाद हो जाएगा। तो ये बरंदा जो है ना ये भी उखड़ने लगा है कहीं कहीं पर, ज़्यादा तो नहीं लेकिन कहीं कहीं पर ये भी उखड़ने लगा है। फिर भी से मैं इसके ऊपर में पोताई कर दी क्योंकि ये भी अच्छी नहीं लग रही थी, गंदे हो गए थे इसलिए। और हमारी जो है छोटी खेल रही थी बगल में और बड़ी वाली लड़की जो है ना वो कैमरा पकड़ी हुई थी हमारा, और हम पुताई कर रहे थे फ्रेंड्स। और इस वक्त ना बहुत बहुत ज़्यादा धूप थे, किसी टाइम पे बादल निकल जाता, किसी टाइम पे धूप होता है।
तो देखिए इस तरीके से पोताई कर रहे हैं, जो कि पहले का जो ड्रेसिंग बनाए थे ना उसका डिज़ाइन अभी भी है। जब पोताई कर रही हूँ ना तो मैं डिज़ाइन नहीं बना रही, फिर भी से दिखाई दे रहा है उसका पहले वाला का ड्रेसिंग जो बनाई थी उसका डिज़ाइन। तो मेरे चैनल पे आप सभी जो भी भाई बहन माता पिता पहली बार देख रहे हैं तो उन सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमें और सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। और हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगता है तो प्लीज़ शेयर भी कर दीजिएगा। और कल जो मैंने कम्युनिटी पोस्ट किया था और वीडियो डाली थी तो बहुत से ऐसे फ्रेंड्स हैं हमसे प्यार करने वाला जो कि बोल रहे थे कि बहन आप मतलब थोड़ी दिन के लिए आराम कर लो, दो दिन के लिए रेस्ट कर लो, ऐसे कह रहे थे। तो मुझे इतनी ज़्यादा आप लोग सपोर्ट करते हो, प्यार करते हो, हमें इतना समझते हो, उसके लिए दिल दिल से धन्यवाद आप सभी को। और हमारे साथ इसी तरीके से प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा। लेकिन गांव में ऐसा होता है, ज़्यादा तबीयत ख़राब होती है तब तो हमें रेस्ट करना ही पड़ता है, लेकिन उतना ज़्यादा तबीयत जो है ख़राब नहीं हुआ है जितना आप लोग समझ रहे हो। तो मैं ज़्यादा नहीं कर रही हूँ करने के लिए, बस घर का जो भी छोटा मोटा काम है वही सबको कर रही हूँ। और गांव में ऐसा होता है ना कि जिसके घर पे अकेले रहते हैं उसके घर पे कोई करने वाला नहीं होता है, तो ऐसे सिचुएशन में सारा चीज़ करना ही पड़ जाता है। तो हमारे घर में भी वैसे ही मैं अकेली हूँ करने वाली, तो कौन करेगा, इसलिए करती हूँ। अगर आप लोगों के लिए ना भी लाऊँ मैं वीडियो ना, फिर भी से घर में तो करना ही पड़ता है। तो जो मैं करती हूँ उसी को मैं दिखा देती हूँ, जितना करती हूँ उतना ही, ना कि मैं वीडियो के चक्कर में बहुत बहुत ज़्यादा मतलब परिश्रम करूँ, बहुत ज़्यादा मतलब दिखाऊँ। ऐसे जब मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती तो मैं थोड़ा सा वीडियो ही उठा करके आप लोगों को दिखा देती हूँ, जितना होता है बस उतना ही दिखाती हूँ। लेकिन जो भी मेरे लाइफ में है, दुख हो सुख हो, मैं सारी चीज़ें जो है शेयर कर देती हूँ। बस यही एक जो है मेरे अंदर की क्या बोलते हैं असलियत है, मैं छुपाती नहीं हूँ, जो भी है सा, सारा चीज़ को बता देती हूँ। तो ऐसे में आप लोग ज़्यादा टेंशन मत लीजिएगा, आप सभी से कह रही हूँ जो कि आप लोग मुझे इतने ज़्यादा समझते हो। और एक दीदी ने हमें कमेंट्स किया था कि आप कुछ नया करना चाहती हो अपने ब्लॉग पे, तो आप ना अपना आंगन को मतलब ईंट से जोड़ा मतलब घेरा कर दीजिए, ऐसे आपका आंगन अच्छा लगेगा ऐसे। तो मैं उनको रिप्लाई भी दी थी, फिर भी से वीडियोस पे भी बोल दे रही हूँ कि उसके लिए तो ईंट की ज़रूरत होगी और आंगन भी बड़ा है, छोटा नहीं है, तो हमारे पास पैसे नहीं है उतने कि हम जो है ईंट लेकर के बना सकते हैं, तो नहीं हो पाएगा ये तो।
लेकिन देखते हैं अगले वर्ष तक किसी तरह से करेंगे, क्योंकि बाहर वाला आंगन पे ना कुछ सुखाने के लिए भी नहीं बनता, कुछ रखने के लिए भी नहीं बनता, क्योंकि गांव में तो ना बैल बकरी घूमते रहता है तो सारा चीज़ जो है कुछ भी रखे रहिएगा तो खा जाता है। तो अगले वर्ष से कोशिश करेंगे, लेकिन अभी तो नहीं हो पाएगा क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है ईंट खरीदने के लिए कि हम लोग ईंट खरीद करके बना सकते हैं। और मिट्टी का काम भी नहीं कर पाएंगे। मिट्टी का काम जो है ना, घर उठाते हैं मिट्टी से तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, तो वो भी नहीं हो पाएगा हम लोगों से। तो हमारा आंगन को हम लोग ना फिर से मतलब क्या बोलते हैं, लकड़ी से घिरावा करेंगे। ईंट से तो नहीं हो पाएगा, लकड़ी से घिरावा कर देंगे। हम लोग ऐसे ही करते हैं, एक दो साल चलता है उसके बाद फिर से टूट जाता है। तो उसी तरीके से हम लोग बनाएंगे, जो कि गांव देहात में आप लोगों को देखने को भी मिलता होगा और हमारे ब्लॉग में भी दिखता होगा, जो कि रहता है आंगन पे, वही वाला घोरना बनाएंगे फ्रेंड्स हम लोग। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरी लिपाई जो है ना वो कंप्लीट होने वाली है, बस थोड़ा सा ही बाकी रह गया है। तो आज ना मैं इसी लिपाई के साथ जो है मेरा ब्लॉग जो है ना वो मतलब एंड करने वाली हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं दिखाने वाली हूँ। तो मिलूँगी अगले ब्लॉग में, और आज जो है ना मैं इतना ही शेयर करूँगी आप सबसे, क्योंकि आज मैंने ज़्यादा काम किया ही नहीं है, बस इतना ही साफ़ सफाई किया है और घर का जो काम होता है वही किए हैं। और पानी वगैरह तो लाए भी नहीं है आज, क्योंकि लाइट तो है ही नहीं हमारे गांव में, मतलब है लेकिन अच्छे से नहीं है, जो कि पंप वगैरह चल सके, मशीन वगैरह ऐसा नहीं है। लाइट तो है रहने के लिए। तो देखिए फाइनली हमारा लिपाई जो है ना वो कंप्लीट हो चुका है। तो आप सभी को कैसा लगा हमारा ब्लॉग आप लोग ज़रूर बताइएगा हमारा लिपाई।
ओ शक्कर खाते।
तो देख सकते हैं हमारा फुल लुक इस कुछ इस तरीके से है। तो मिलूंगी फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय, राधे राधे फ्रेंड्स।